नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों JRF 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम भक्तिकाल जो सगुण भक्ति है उसको पढ़ रहे हैं और इसमें हमने तुलसीदास के संबंध में बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली थी। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, उनकी रचनाओं का जो विषय क्या है या उनके प्रकार किस तरीके के हैं, वो सब चीज़ें हमने पीछे वाली वीडियो में discuss कर ली थी सेकंड पार्ट में। अगर आपने अभी तक सगुण भक्ति का जो सेकंड पार्ट या फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। हमारा जो इकाई दो बनी है उसको आप देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे सगुण भक्ति के अंतर्गत। देखिए, तुलसीदास के संबंध में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कथन कहे हैं और यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना यूजीसी नेट की परीक्षा में रहती है। और इसके अलावा हम देखेंगे कि तुलसी से संबंधित कौन कौन सी आलोचनात्मक कृतियाँ हैं और इनको कौन कौन सी उपाधियाँ प्राप्त की गई हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तुलसीदास के संबंध में जो प्रमुख कथन है वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कथन दिए हैं, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने तुलसीदास को विशेष महत्व दिया है और इसी के चलते हमने सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल की ही प्रमुख पंक्तियां जो तुलसीदास के संबंध में उन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में कही हैं वो रख दी हैं। और इसके अलावा रामचंद्र शुक्ल जी ने इनके ऊपर एक आलोचनात्मक जो पुस्तक है तुलसीदास से रिलेटेड वो लिखी है, इनकी आलोचनात्मक कृति कौन सी है ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि इनके जो प्रमुख कथन हैं वो कौन-कौन से हैं। सबसे पहले ये कहते हैं कि गोस्वामी के प्रादुर्भाव को हिंदी काव्य क्षेत्र में एक चमत्कार समझना चाहिए। हिंदी काव्य की शक्ति का पूर्ण प्रसार इनकी रचनाओं में ही पहले पहल दिखाई पड़ा। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथन है। देखिए, ये कहते हैं कि जो गोस्वामी का जो आविर्भाव है हिंदी काव्य क्षेत्र में वो किसी चमत्कार से कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि राम भक्ति काव्यधारा में जो तुलसीदास हैं उन्होंने अपना श्रेष्ठ स्थान स्थापित किया है। और हम देखते हैं कि जो राम भक्ति भक्त जो कवि हैं उनकी संख्या बहुत कम है कृष्ण भक्त कवियों के मुकाबले, क्योंकि इसका एक सबसे बड़ा कारण इसलिए ये भी माना जाता है कि जो तुलसीदास जी हैं उनका जो एक व्यक्तित्व था वो बहुत ही ज़्यादा था, है ना। और इसी के चलते मानो सारी चीज़ें उनके नीचे एक तरीके से दब जैसी गई हों जो अन्य हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये कहते हैं कि उनका जो प्रादुर्भाव था वो हिंदी के काव्य क्षेत्र में एक तरीके से चमत्कार है और हिंदी काव्य की शक्ति का जो पूर्ण प्रसार इनकी रचनाओं में हमने देखने को मिलता है। हालांकि ये सगुण भक्त कवि थे, लेकिन इन्होंने निर्गुण और सगुण दोनों का क्या किया है, समन्वय किया है। और इसी के चलते हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इन्हें क्या कहते हैं कि इनका जो संपूर्ण काव्य है वो क्या है, समन्वय की विराट चेष्टा है, जिसमें आपको वैष्णव और शैव दोनों धर्म भी दिखेंगे। जहाँ पर आप रामचरितमानस देखते हैं तो रामचरितमानस में राम का वर्णन तो ये साथ ही साथ करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो शिव को भी वो सामने रख देते हैं जब शिव पार्वती को कथा सुनाते हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये भी कि जो रामचरितमानस की कथा है सबसे पहले वो किसने किसको सुनाई थी, तो सबसे पहले ये शिव ने पार्वती को सुनाई थी। ये हम शायद पीछे वाली वीडियो में discuss कर चुके थे। और इसी के चलते चलते इनको क्या कहा जाता है कि अन्य जो विद्वान थे या अन्य जो रामभक्त कवि हैं उनकी व्यक्तित्व इनके व्यक्तित्व से कहीं ज़्यादा कम दिखाई पड़ता है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे हैं, देखिए तुलसीदास के रामचरितमानस की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि वे अपने सर्वोत्तमुखी प्रतिभा के बल से सबके सौंदर्य की प्रकाष्ठा अपनी दिव्य वाणी में दिखाकर साहित्य क्षेत्र में प्रथम पद के अधिकारी हुए। तो जितने भी आप इनके कथन पढ़ेंगे देखिए तुलसीदास के संबंध में शुक्ल जी के, वहाँ पर ज़्यादातर आपको इस तरीके की ही पंक्तियाँ मिलेंगी जहाँ पर ये तुलसी की प्रशंसा करते हुए देखे जाते हैं। तो इसी के चलते रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा था कि तुलसी के संबंध में इनका जो है क्या है, एक आ, सही सकारात्मक जो है दृष्टिकोण देखने को मिलता है और आ, सबसे पहले ही स्थान इन्होंने दिया है, है ना, कि सिस्टमेटिकली उन्होंने रखा है। ये कौन मानते हैं? रामस्वरूप चतुर्वेदी मानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए तीसरा जो कथन है, अपने दृष्टि विस्तार के कारण ही तुलसीदास उत्तरी भारत की समस्त जनता के हृदय मंदिर में पूर्ण प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। तो उत्तरी भारत में ये क्या है, अपने दृष्टि विस्तार के कारण ही तुलसीदास जो है पूरे उत्तरी भारत में क्या है, हर एक जनता के, हर एक व्यक्ति के हृदय में प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। ठीक है, और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, उत्तरी भारत के जो त्रियी है या त्रिक जिनको कहा जाता है, जो आपके कवि हैं देखिए, उनमें से एक जो है तुलसीदास भी प्रमुख हैं। कौन तीन हैं ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो अगर आपको मालूम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, नहीं मालूम है तो भी आप पूछ सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला जो कथन है देखिए वो देख लेते हैं। सगुण धारा की भारतीय पद्धति के भक्तों में कबीर, दादू आदि के लोकधर्म विरोधी स्वरूप को यदि किसी ने पहचाना तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने। तो देखिए यहाँ पर शुक्ल जी फिर से क्या मानते हैं कि जो सगुण धारा के भारतीय पद्धति के भक्तों में कबीर और दादू आदि के लोकधर्म विरोधी स्वरूप को यदि किसी ने पहचाना तो वो कौन से हैं? वो हैं गोस्वामी तुलसीदास ही। क्लियर है? नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट पंक्ति है देखिए, इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है। मतलब हर एक चीज़ पर इन्होंने क्या किया है, अपनी लेखनी को उठाया है। आप देखेंगे अलग अलग रचनाओं में इन्होंने अलग अलग विषयों के ऊपर लिखा है। कवितावली की बात करें तो वहाँ पर इन्होंने भारत की दुर्दशा पर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। आपका जो उसका उत्तरकांड है, ठीक है, उसमें इन्होंने विस्तार से चर्चा की है, मार्मिक चित्रण किया है। साथ में साथ ही साथ आप देखेंगे कि कलयुग का वर्णन भी उसमें मिलता है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, जायसी में केवल ठेठ अवधि का माधुर्य है, पर गोस्वामी की रचना में संस्कृत की कोमल पदावली का भी बहुत ही मनोहर मिश्रण है। तो यहाँ पर देखिए एक बार फिर से वैसी ही पंक्ति आ गई जहाँ पर ये दोबारा क्या है, तुलसीदास को ऊपर रखते हुए या श्रेष्ठ मानते हुए लिख रहे हैं। ये कहते हैं कि जायसी में केवल ठेठ अवधि का माधुर्य है, पर गोस्वामी जी की रचना में संस्कृत की कोमल पदावली का भी मनोहर मिश्रण है। तो ये थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के महत्वपूर्ण कथन जो इन्होंने तुलसीदास के संबंध में कहे हैं। यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती ही रहती है दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है तुलसीदास हिंदी साहित्य में और इनसे रिलेटेड प्रश्न बनने की संभावना रहती है और जो प्रमुख विद्वान हैं उनके कथनों को जरूर देखना चाहिए। और इसी के चलते हमारा ये प्रयास है कि आज हम जितने भी प्रमुख प्रमुख इनके ऊपर कथन कहे गए हैं अलग अलग विद्वानों के द्वारा, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। अब हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनके बारे में मैंने पहले भी आपको बात कर ली। इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं वो सिर्फ जो समन्वयवादी जो तुलसी का रूप है उसके ऊपर ही इन्होंने कही हैं पंक्तियां। और दो ही पंक्तियां इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं कि भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। तो ये बात कौन कहते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं। नेक्स्ट है देखिए कि तुलसी का सारा काव्य जो है क्या समन्वय की विराट चेष्टा है। तो ये बात मैंने पहले भी आपको बता दी कि इन्होंने हर चीज़ में समन्वय स्थापित करने की कोशिश की है और इसी के चलते कौन कहते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि इनका काव्य है समन्वय की विराट चेष्टा। क्लियर है ना। नेक्स्ट है देखिए डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में कि गोस्वामी जी ने मर्यादा पुरुषोत्तम राम के शील, शक्ति और सौंदर्य से संबलित अद्भुत रूप का गुणगान करते हुए लोकमंगल की साधनावस्था के पथ को प्रशस्त किया। तो देखिए लोकमंगल की साधनावस्था ये किसका निबंध है, यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को ही ध्यान में रखते हुए बहुत सारे जो बाद के साहित्यकार हैं देखिए उन्होंने लिखा है। ठीक है, तो इसी चीज़ को डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि जो गोस्वामी तुलसीदास हैं उन्होंने क्या किया है, जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम है उनके शील, शक्ति और सौंदर्य से सम्मिलित अद्भुत रूप का गुणगान किया है और लोकमंगल की साधनावस्था के पथ को प्रशस्त किया है। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए दसवां, कबीर का भक्ति आंदोलन प्रोटेस्टेंट है तो गोस्वामी जी का रेजिस्टेंट। क्लियर है। तो कहने का मतलब क्या है, देखिए कबीर का जो भक्ति आंदोलन था वो था विरोधात्मक, ठीक है, लेकिन गोस्वामी तुलसीदास की का कैसा था, ये था रेजिस्टेंट, है ना, रेजिस्ट करने वाला। और इस दृष्टि के कारण ही वे मानव मानस को पौराणिक महाकाव्य का रूप दे देते हैं। तो ये बात किसने कही, ये कही है डॉक्टर बच्चन सिंह ने। और देखना एक चीज़ और है जो तुल कबीर के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा था कि उनका जो समाज सुधार है या उनका जो दर्शन है वो क्या है, एक तरीके से चिढ़ाने वाला है। ठीक है, ये बात कहकर उन्होंने उनकी आलोचना की थी।
आगे है देखिए, अवधि और ब्रज भाषा पर तुलसी जी का पूर्ण स्वामित्व है। ये भी बच्चन सिंह कह रहे हैं। देखिए भाषा से रिलेटेड इनकी भाषा के ऊपर कहा गया है कि अवधि और ब्रज भाषा पर तुलसी का क्या है, पूरी तरीके से स्वामित्व है, पर उनकी भाषा न जायसी की तरह ठेठ अवधि है और न ही सूर की ब्रजी, उन पर सचेत साहित्यिकता का रंग चढ़ा हुआ है। तो देखिए कई बार आपको पंक्ति आदि भी पूछी जाती है कि किस पर सचेत साहित्यिकता का रंग चढ़ा हुआ है, या इस तरीके से बोला जा सकता है, या फिर इन पर सचेत साहित्यिकता का रंग चढ़ा हुआ है, यह कथन बच्चन सिंह ने किसके संदर्भ में कहा है या यह कथन किसका है। तो इस तरीके से भी आपको याद रखना पड़ेगा इन चीज़ों को। क्लियर है दोस्तों? अगला देख लेते हैं हम। तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है कि उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ सफल निर्वाह किया है। तो देखिए यहाँ पर भी समन्वय वाली बात ही आ रही है कि किसमें, खुद में भी उन्होंने समन्वय स्थापित किया है एक तरीके से कि वो एक रचनाकार भी हैं और एक भक्त भी हैं। ठीक है, तो ये बात कौन कहते हैं? देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी जी कहते हैं। और रामस्वरूप चतुर्वेदी ही इनको ये कहते हैं कि तुलसी की पहुंच घर घर में है, है ना। हो सकता है इस तरीके से भी पूछा जाए कि तुलसी की पहुंच घर घर में है, यह बात किसने कही है, तो आपका उत्तर होगा रामस्वरूप चतुर्वेदी। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे हम देख लेते हैं कि तुलसी दास के संबंध में जो विश्वनाथ त्रिपाठी हैं वो क्या कहते हैं। तो विश्वनाथ त्रिपाठी की जो पुस्तक है देखिए वो कौन सी है, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास। और विश्वनाथ त्रिपाठी किस तरीके के आलोचक हैं, ये है मार्क्सवादी आलोचक। इनके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। और हिंदी साहित्य का सरल इतिहास बहुत बड़ा इतिहास नहीं है, बिल्कुल संक्षिप्त सा इतिहास है, उसको आप ईजिली पढ़ सकते हैं एक दो रीडिंग में ही। यहाँ पर देखिए ये क्या कहते हैं कि तुलसीदास अपने वर्ण विन्यास में तन्मय होकर रचना करने वाले कवि हैं। तो ये कहते हैं कि वर्ण विन्यास वाले में तन्मय होकर रचना करने वाले क्या हैं, कवि हैं। ठीक है, और इसी के चलते उन्होंने क्या कहा है, वर्णानुप्रास का एक तरीके से उनको बादशाह कहा है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, हिंदी काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी जी ने अपना ऊंचा आसन प्रतिष्ठित किया है, यह उच्चता और किसी को प्राप्त नहीं है। तो ये वाली बात वैसे तो हिंदी साहित्य का जो सरल इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी का है उसमें इन्होंने कही है, लेकिन ये कथन किसका है, ये है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। तो यहाँ पर भी ये कहते हैं कि काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी जी अपना श्रेष्ठ स्थान प्रतिष्ठित या किया हुआ है और यह उच्चता और किसी भी कवि को नहीं मिली है। मतलब एक, एक बार फिर से इन्होंने इसको श्रेष्ठ माना है गोस्वामी तुलसीदास जी को। क्लियर है दोस्तों? तो ये थी महत्वपूर्ण जो पंक्तियां हैं जो प्रमुख साहित्यकार या विद्वान हुए हैं उन, उन्होंने कही हैं तुलसीदास के संबंध में। अब हम देख लेते हैं इनके अलावा जो अन्य उक्तियां भी इनको कही गई, कही जाती हैं, अक्सर यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए सबसे पहले नाभादास इनको कहते हैं कलिकाल का वाल्मीकि। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण उक्ति है।
या महत्वपूर्ण उपाधि है, आप कुछ भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, मुगल काल का सबसे महान कवि, ये कहते हैं स्मिथ। इन्होंने क्या कहा कि मुगल काल का सबसे महान कवि यदि कोई है तो वो तुलसीदास ही है। जॉर्ज ग्रियर्सन भी इस संबंध में कहते हैं कि बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक, तो ये वाली बात बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। ये पूछा जाता है कि ग्रियर्सन के संबंध में कौन सा कथन सही है कि बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक कौन है, ये आपके तुलसीदास जी हैं। रामविलास शर्मा और विश्वनाथ त्रिपाठी ये दोनों कहते हैं कि जो तुलसी है देखिए वो कैसे कवि हैं, जातीय कवि हैं। क्लियर है। फिर मानस का हंस, ये तो आप सब जानते हैं और इसी नाम से इन्होंने क्या किया है, उपन्यास भी लिखा है अमृतलाल नागर जी ने। उसके बाद विश्वनाथ त्रिपाठी फिर से देखिए क्या कहते हैं इनको, ये कहते हैं लोक संग्रही कवि, ठीक है। एंड लास्ट में जो भिखारी दास हैं, और भिखारी दास देखिए आपके जो रीतिकालीन कवि हैं वो क्या कहते हैं तुलसीदास के संबंध में, ये कहते हैं कि तुलसी गंग दुआ भय सुकविन के सरदार, इनके काव्यन में मिली भाषा विविध प्रकार। तो कई बार ये पंक्तियां परीक्षा में पूछी जाती हैं, इसलिए इनको याद करना भी बहुत ज़रूरी है और इनको समझना है कि ये किसने किसके लिए कही हैं। तो ये तो हो गई प्रमुख उक्तियां, प्रमुख कथन जो तुलसीदास के संबंध में है। अब हम देख लेते हैं तुलसीदास के संबंध में कुछ और चीज़ें। इनमें सबसे पहले अलंकार योजना के संदर्भ में जो प्राप्त उपाधियां हैं उनको मिली हुई हैं, उनके ऊपर हम देख लेते हैं। देखिए तुलसीदास ने अलग अलग तरीके से रचनाएं रची हैं और इन्होंने अपने काव्य में बहुत सारे अलंकारों का प्रयोग किया है और इसी के चलते इनको क्या कहा जाता है, किसी ने रूपकों का बादशाह कहा तो किसी ने अनुप्रास का, तो किसी ने उत्प्रेक्षा का। तो सबसे पहले अगर हम रूपकों के बादशाह की बात करें तो ये कहा है देखिए लाला भगवान दीन और बच्चन सिंह ने, तो ये मानते हैं इनको रूपकों का बादशाह, है ना। नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है, कई बार यहाँ से परीक्षा में पूछे जाने की संभावना रहती है। नेक्स्ट देखिए अनुप्रास का बादशाह, तो ये कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। और उत्प्रेक्षा का बादशाह तो डॉक्टर उदय भानु सिंह, और उदय भानु सिंह के द्वारा ही जो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए उनका रचना काल स्थापित किया गया है, जो मैंने आपको पीछे वाले लेक्चर में बताया था, ठीक है। तो वो किसके द्वारा था, डॉक्टर उदय भानु सिंह के द्वारा ही बताया गया था। नेक्स्ट देखिए तुलसी से संबंधित जो आलोचनात्मक कृतियां हैं, आप देखते हैं कि तुलसी के ऊपर लगभग बहुत सारी रचनाएं रची गई हैं, उनमें से जो प्रमुख हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर आपको लगता है कि इनके अलावा भी तुलसीदास के संबंध में और कृतियां हैं तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, तो उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास के नाम से 1923 में एक कृति रची है, ठीक है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र लिखते हैं गोसाई तुलसीदास, जबकि इसका जो समय है देखिए वो इसमें निश्चित नहीं है कि ये कब की रचना है। अगर बात करें डॉक्टर बलदेव प्रसाद मिश्र की, तो इन्होंने 1938 में देखिए क्या लिखा है, तुलसी दर्शन के नाम से एक आलोचनात्मक कृति लिखी है। डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त ने सिंपली तुलसीदास से लिखा है। यहाँ इन आलोचनात्मक कृतियों और आलोचकों को रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस आलोचक ने तुलसीदास के ऊपर कृति आलोचनात्मक लिखी है या नहीं लिखी है। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो यहाँ से इन नामों को याद रखना ज़रूरी है और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं तुलसी के ऊपर वो हमें पता होनी चाहिए। तुलसी मीमांसा, तुलसी दर्शन मीमांसा देखिए ये डॉक्टर उदय भानु सिंह की है 1959 में, जबकि रामविलास शर्मा है, देखिए ये, ये क्या लिखते हैं, भारतीय सौंदर्य बोध और तुलसीदास, तो ये इन्होंने 2001 में लिखी है। सबसे लास्ट की रचना यही मानी जाती है तुलसीदास के संबंध में, इन रचनाओं में से लगभग यही लास्ट में है, ठीक है। फिर है देखिए तुलसीदास आधुनिक वातायन से, तो ये रमेश कुंतल मेघ ने लिखी 1973 में। सिंपली तुलसीदास देखिए पहले माता प्रसाद गुप्त ने लिखी, बाद में नंद किशोर नवल ने लिखी है आलोचनात्मक कृति, और विष्णुकांत शास्त्री लिखते हैं तुलसी के ही हेरी। तो ये प्र-, प्रमुख जो आलोचनात्मक कृतियां हैं तुलसीदास के ऊपर लिखी गई हैं। इसके अलावा और हो सकती हैं दोस्तों, जहां तक मुझे मेरे जानकारी में जो थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। लास्ट में हम देख लेते हैं देखिए तुलसी व उनके साहित्य के संबंध में कुछ अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। वैसे तो हमने लगभग बहुत सारी चीज़ें इनकी कवर अप कर ली हैं, लेकिन कुछ एक चीज़ें हैं छोटी-छोटी जो I think मुझे लगा कि आपके बीच में वो रख देनी चाहिए। सबसे पहले देखिए तुलसीदास राम भक्ति धारा के सबसे बड़े और प्रतिनिधि कवि के रूप में माने जाते हैं, है ना। ये बात मैंने पहले भी आपको बता दी थी। तुलसीदास का जो बरगदमय व्यक्तित्व होने के कारण राम भक्त कवियों की संख्या अपेक्षाकृत कम है। तो ये चीज़ भी हम पहले discuss कर चुके हैं कि तुलसीदास का व्यक्तित्व इतना विशाल हो गया था कि अन्य जो कवि थे वो मानो एक तरीके से उनके नीचे दब से गए थे। बरगद का मतलब होता है कि उनका व्यक्तित्व जो है बरगद की भांति बड़ा हो गया था। रामचरितमानस पर सबसे अधिक अध्यात्म रामायण का प्रभाव पड़ा है। तो यहाँ पर प्रभाव देखिए बीच में कट गया है, इस पर सबसे बड़ा ज़्यादा प्रभाव किसका माना जाता है? अध्यात्म रामायण का प्रभाव पड़ा है रामचरित मानस पर। तुलसीदास ने सबसे पहले मानस रसखान को सुनाया था। तो देखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि सबसे पहले मानस तुलसीदास ने किसको सुनाया था, तो ये सुनाया था रसखान को। यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं कि रसखान को सुनाया था या फिर सूरदास को सुनाया था। तो ये आपका रसखान बिल्कुल सही उत्तर होगा, है ना। और आखिर में देखिए इन्होंने जो गीतावली की रचना की थी वो इन्होंने सूर के अनुकरण अनुकरण पर की है, है ना। सूरदास के अनुकरण पर इन्होंने जो रचना रची है वो है गीतावली। तो ये थे कुछ एक महत्वपूर्ण तथ्य जो तुलसीदास के संबंध में थे, और इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी अगर होंगी तो वो भी आप, मैं आपके लिए लेके आऊँगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही तुलसीदास के संबंध में। आने वाली वीडियो में हम देखेंगे जो अन्य राम भक्त कवि हैं या जो दरबारी कवि, कवि काव्य के अंतर्गत आते हैं उनको हम रखेंगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।